Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं नीलम। आज हम बनाएंगे besan ki puri. ये ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर किसी के लिए भी बना लो। इसकी विशेषता ये है कि छः से सात दिन तक ये चल जाती है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। आप इसे सफ़र पे ले जाएं या टिफ़िन बॉक्स में दें, ये अच्छी रहती है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है। इसके बाद में हम इसमें मिलाएंगे बेसन। तो अगर दो कप गेहूं का आटा है तो एक कप इसमें बेसन मिला देंगे। तो आप क-, कोई भी कटोरी, कप, ग्लास के माप से ये मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे अजवाइन। तो मैंने एक छोटी चम्मच भर के अजवाइन डाली है। उसके बाद में हम इसमें हींग डालेंगे। तो इसमें कम से कम सात से आठ पिंच हींग डाली है। Besan ki puri में अजवाइन और हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। जो besan ki puri है उसमें तेल बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं लगता है। मैंने दो छोटी चम्मच भर के तेल डाला है। तो अगर आप इसमें ज़्यादा तेल डाल देंगे तो बहुत ऑयली ऑयली हो जाएगी। और इसमें बाद में हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। Besan ki puri में थोड़ा सा नमक तेज़ अच्छा लगता है चाय के साथ, क्योंकि इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा जाता है। चाय हो गर्मा गर्म अदरक वाली और ये पूड़ी हो, बहुत टेस्टी लगती है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक सख्त डो लगा लेंगे। तो देखिए अभी मैंने एकदम सख्त डो, डो लगा लिया है। और अब मैंने इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है ताकि ये आटा जो है वो स्मूथ गूंद सके। तो इस तरह से आपको आटा गूंदना है। इसका जितना हार्ड डो लगेगा उतना ही आपकी पूड़ी कम ऑयली और एकदम खस्ता बनेगी। तो देखिए आटा तैयार हो गया है। तो चलिए इसको रेस्ट देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, मैं तो तुरंत गूंद के तुरंत ही बना लेती हूँ। तो अब हम इसको जस्ट हाफ कर देते हैं और इसका एक लंबा सा लॉग बनाएंगे और इसके बाद में हम इसकी छोटी-छोटी लोई बना लेंगे। आपको जैसी चाहिए छोटी बड़ी आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो देखिए तो ये बन गया। अब इसके छोटे-छोटे हम गोले बना लेंगे इस तरह से। बहुत इजी है बनाना, जल्दी से बन जाता है। तो चलिए अब हम इसे बेलना शुरू करते हैं। सबसे पहले रोलिंग बोर्ड लिया है मैंने, उसमें मैं थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ क्योंकि ये जो पूड़ी है इसमें सूखा आटा बिल्कुल भी नहीं लगेगा।
और बेलन में भी थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए ताकि ये चिपके नहीं। तो चूँकि हार्ड है आटा, हमने सख्त डो लगाया था तो वैसे भी ये चिपकेगा नहीं। और इसकी हम पूड़ी बना लेंगे। बहुत ज़्यादा एकदम पतली मत बनाइए और बहुत ज़्यादा मोटी भी मत बनाइए। तो इस तरह से इसकी पूड़ी बनाना है। ये देखिए इतनी मोटी है ये। तो इस तरह से मैं सारी पूड़ी तैयार कर लेती हूँ। तो ये मैंने सारी पूड़ी तैयार कर ली है। बाकी का आटा मैंने फ्रिज में रख दिया, जब चाहिए गरम बनाकर खाएंगे। अब उसके बाद गैस ऑन करके इसमें ज़्यादा सा ऑयल ले लिया है। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। पूड़ी जो है वो हमेशा हाई गैस पर ही सेकी जाती हैं, स्लो में नहीं सेकना चाहिए, वो तेल पी जाती हैं। और उसके बाद मैंने पूड़ी डाल दी है और इसको इस तरह से हल्का हल्का प्रेस करेंगे तो ये फट से फूलेगी पूड़ी। पूड़ी का सिस्टम ही यही है। और पूड़ी को दो बार ही पलटना चाहिए, एक बार ये सिक जाएगी पलट दीजिए और एक बार फिर दोबारा उसको सेक कर फिर निकाल लीजिए। तो देखिए कितनी जल्दी से ये फूल गई और इसको अब हम पलट देते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर दिया करिए जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो देखिए मैंने इसको निकाल लिया है। इसी तरह मैं दूसरी पूड़ी भी डाल देती हूँ। बिल्कुल ऑयली नहीं बनी है, आपने एक बात नोटिस की। और अभी मैंने दूसरी पूड़ी भी डाल दी है और इसको भी मैं इस तरह से हल्का सा प्रेस करके सेकूंगी। प्रेस करने से क्या है, फटाफट फूल जाती हैं पूड़ियाँ। ये देखिए कितनी जल्दी से फूल गई ना। और इसको अब पलटेंगे और बस इसको फिर अभी दोबारा नहीं पलटना है, नीचे से ही सीख जाएगी तो इसको हमें निकाल लेना है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। इस तरह से मैंने अपनी जितनी भी पूड़ियाँ बनाई थी वो सारी सेक ली थी और अब हम इसको एक प्लेट में निकालेंगे। तो ये जो पूड़ी है इसको आप है ना अचार के साथ, दही के साथ, रायते के साथ, सब्जी के साथ, किसी के भी साथ खा सकते हैं। ये खाली ही खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगेगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि सबसे अच्छी चाय के साथ लगती है। आम का अचार हो और चाय हो, वाह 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 वाह, इतना टेस्टी लगती है। तो देखिए एक मैं उठाकर दिखाती हूँ आपको, दोनों तरफ से कितनी अच्छी सिक गई है ये और अभी भी एकदम क्रिस्पी है ये। तो इस तरह से मेरे कहने पर एक बार besan ki puri ज़रूर बनाकर देखिए। कैसी लगी रेसिपी comment करके बताइए, अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो झटपट रेसिपी थी। तो अब मैं आपसे मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में अपनी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.